कल जो शॉर्ट क्लिप हमने अपलोड की थी उसमें कल के प्रॉफिट्स, क्या ट्रेड था, किस तरह से हमने एग्जीक्यूशंस के सारी चीज़ें वहाँ पर हमने एक्सप्लेन कर दी थी। आज की वीडियो में किसी तरह से कोई प्रॉफिट के ऊपर हम डिस्कशन नहीं करेंगे, सिर्फ कुछ रिलायबल स्ट्रक्चर्स समझेंगे। रिलायबल स्ट्रक्चर्स का मतलब कि बहुत सारे स्ट्रक्चर्स आप मार्केट में देखते होंगे, कहीं फ्लैग पैटर्न बन रहा है, कोई सिमेट्रिकल ट्रायंगल है, डिसेंडिंग ट्रायंगल है, हेड एंड शोल्डर है, triple top, double top, single, बहुत सारे पैटर्न्स आप देखते होंगे। मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है, जब हम इन स्ट्रक्चर्स को ट्रेड करने के लिए जाते हैं ना, तो कोई भी स्ट्रक्चर आपको काम करता हुआ नहीं दिखाई पड़ेगा, क्योंकि बहुत कम ऐसा हुआ है। ये मान के चलिए अगर हम हंड्रेड ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो हंड्रेड में से सेवेंटी ट्रेड लॉस में ही जाते हैं। इन पैटर्न्स की खास बात ये होती है कि ये चल जाने के बाद बड़े अच्छे दिखाई पड़ते हैं। किसी को भी आप देखोगे तो वो पैटर्न्स कैसे बनने से पहले नहीं, वो बनने के बाद में बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर देंगे कि यहाँ पर देखिए फलानी चीज़ बनी थी और इसने अभी एक डिसेंडिंग ट्रायंगल बना और प्राइस ने अप साइड का मूवमेंट दिखा और यहाँ से ये ऊपर की तरफ निकल गया। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर अपनी एंट्री लेते हैं, यहाँ पर रिट्रेसमेंट हुआ, ये स्टॉप लॉस बन गया और यहाँ पर हमारा टारगेट हो गया। इस तरह से बहुत से लोग आपको समझाते हुए मिलेंगे, बहुत से लोग। जब जब हम इस तरह के वीडियोस देखा करते थे ना, बड़ा अच्छा लगता था उस समय जब हम वीडियोस देखते थे। एक्चुअली जब मार्केट में काम करने जाओ, और ये सच्चाई है, हो सकता है हम इसमें गलत भी हों, लेकिन चांसेस जो हमें लग रहे हैं मेरे गलत होने के वो बहुत कम लग रहे हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमने खुद फेस की हैं। कप एंड हैंडल हो गया, जितने भी स्ट्रक्चर्स बनते हैं ना, बटरफ्लाई हो गए, तो तमाम तरह के पैटर्न्स हैं। आप इन पैटर्न्स को उठा लो, लाइव मार्केट में जब ये बन रहे होते ना उस वक्त आप ट्रेड करो। जिन चार्ट्स पर बन चुके उनको तो छोड़ दो, वो तो बन गए। आप वहाँ पर अगर बैक टेस्ट करने जाओगे तो आप उससे ज़्यादा अच्छा फिर आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, आपको लगेगा कि पूरी मार्केट चलती ही ऐसे है। जहाँ बटरफ्लाई बन गई वो उड़ गई, यही लगता है प्रॉफिट बढ़ जाएगा उसी तरह से। कप एंड हैंडल बना वो वाह क्या तो कप एंड हैंडल बन गया है, ब्रेकआउट हुआ आप ट्रेड लो। एक्चुअली जब मार्केट में लेने जाओगे तो कप एंड हैंडल टूट जाएगा, बटरफ्लाई जो बनेगी वो पता नहीं कहाँ चली जाएगी। मॉरल ऑफ द स्टोरी, हम जितने भी स्ट्रक्चर्स देखते हैं ना, ये सिर्फ और सिर्फ हमारे दिमाग में क्या करते हैं, एक तरह से बहुत सारा गेम पैदा कर देते हैं। समझ में नहीं आता है कि हम क्या ट्रेड करें। ये देखिए, एक तो ये ट्रायंगल बन रहा है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल है। अब जिधर भी ब्रेकआउट होगा आप ट्रेड मार दो, पता चलेगा आपने जैसे ही प्राइस का ब्रेकआउट हुआ था आपने ट्रेड लगा दिया और यहाँ से प्राइस आपका क्या वो थोड़ी देर तो प्रॉफिट दिखाया, बाद में नीचे की तरफ आ गया। अब समझ में आएगा ओके ये जो ट्रायंगल हमने बनाया था एक्चुअली ये गलत था, हमें यहाँ से नहीं यहाँ से इसको ड्रॉ करना था। ये होता है एक्चुअल। तो ये इन पैटर्न्स की सच्चाई होती है। सारे पैटर्न्स हमें ड्रॉ करने नहीं है। और जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो हम ये मान के चलते हैं कि ऑलरेडी आप एक्सपीरियंस होल्डर हो, क्योंकि नए जो लोग होते हैं दो दिन चार दिन पाँच दिन एक महीना अगर उन्हें मार्केट में ट्रेड करते हुए हुआ है ना, तो वो समझ नहीं पाएंगे। ये जो वीडियो उतना स्क्रैच से अगर आप हो तो आपको समझ भी नहीं आएगा। ऑलरेडी आप लॉस प्रॉफिट कर चुके हो, थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस अगर आप होल्ड करो ना तो ये सारी चीज़ें समझ आएंगी और आप उसको रिलेट कर पाओगे खुद से। वरना नया जो ट्रेडर होता है वो तो इसी में फंसा रहता है। इनसे सबसे निकलना होगा बाहर। जो भी चीज़ झिलमिलाहट पैदा कर दे आपकी आंखों में, समझ में ना आए कि कैसे क्या करना है। एक ये बन गया, दूसरा, ये हमारे कुछ पैटर्न्स बन गए, जैसे कि ये देखिए एक ऐसा बनेगा, एक क्या ना सपोर्ट इस तरह से रहेगा और प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ आएगा। तमाम तरह के पैटर्न्स होते हैं। हालांकि ट्रेड करने के लिए आपको अल्ट्रा लेवल पर एक्सपीरियंस होना पड़ेगा और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इन पैटर्न से ही काम नहीं चलेगा। आपको वॉल्यूम्स, प्राइस एक्शंस, जब कैंडल्स फॉर्म हो रही होती हैं तो उन कैंडल्स की बॉडी लैंग्वेज क्या रहेगी, इसमें स्टॉक सिलेक्शन मैटर कर जाता है, इसमें ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन मैटर कर जाता है, सेक्टोरियल एनालिसिस वगैरह, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि ऐड करनी है। आप नेकेडली सिर्फ इन पैटर्न्स को देख करके काम करने जाओगे तो कर नहीं पाओगे। ये डिस्क्लेमर है जो कि हम वीडियो शुरू करने से पहले आपको दे रहे हैं। काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो वगैरह बनाने में, आप लोगों तक पहुंचाने में, क्योंकि कल से इस वीडियो के पीछे हम लगे हुए हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए हो और इस तरह के प्राइस एक्शन से रिलेटेड या volume से रिलेटेड अगर वीडियो आप देखना चाह रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। कॉमेंट्स कीजिएगा अगर आपको कुछ क्वेश्चन होते हैं, कोई डाउट होते हैं, जेन्युइन क्वेश्चन होते हैं, उसका हंड्रेड एंड वन परसेंट रिप्लाई मिलेगा। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, और इसको बहुत इत्मीनान और शांति के साथ बैठ करके देखा, क्योंकि जितना हो सके। अभी थोड़े दिन पहले हमने ए के फोर्टी सेवन एक मूवी देखी थी, है ना, कलाशनिकोव करके जो इन्वेंटर थे ए के फोर्टी सेवन के। उस मूवी के अंदर जब कलाशनिकोव अपनी राइफल बना रहे होते हैं तो कुछ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट होती है शुरुआत में। उनके साथ में ही काम करने वाले एक कलीग होते हैं, वो बोलते हैं कि आप जितने ही ज़्यादा इसके अंदर कंपोनेंट्स ऐड करोगे उतने ही ज़्यादा इसके फेल होने के चांसेस बढ़ते हैं। समझिएगा, मान लीजिए आपने उसके अंदर सौ डेढ़ सौ तरह के कंपोनेंट्स ऐड कर दिए कि छोटी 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 कितनी ही सारी चीज़ें हैं आपने उसको ऐड कर दी। जब उसके काम करने की बारी आएगी तो उसके नहीं चलने के चांसेस या ख़राब होने के चांसेस उतने ही रहेंगे। डेढ़ सौ कंपोनेंट्स ऐड कर दिए, यानी कि डेढ़ सौ गुना जो आपके चांसेस हैं बढ़ गए। उन्होंने जो कलाशनिकोव के कलीग ने जो कलाशनिकोव को राय दी, उन्होंने कहा कि जितना हो सके ना अपनी इस राइफल को सिंपल बनाओ, क्योंकि ए के फोर्टी सेवन के बनने की पहले की स्टोरी बहुत एक, एक तरह से ऐसे ही नहीं बन गई, काफ़ी मेहनत के बाद में ए के फोर्टी सेवन आई। हल्की, पानी में भी, रेत में भी, आंधी तूफान, हर जगह वो राइफल चले। इस तरह के टेस्ट से उसको निकलना था और वो बार बार फेल हो रही थी, बार बार फेल हो रही थी। डिज़ाइंस उसके कहीं पर वज़न ज़्यादा हो रहा था, तो बहुत सारी चीज़ें थी। उन्होंने कहा कि आप अपनी राइफल ऐसी बनाइए एकदम सिंपल, लाइक हैमर, हथौड़े की तरह, कि बस हाथ में लो और चला दो, इतनी आसान राइफल। यहाँ से उनको आइडिया है, उन्होंने अपने कंपोनेंट्स धीरे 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 करके कम की राइफल के अंदर जो ज़रूरी, बहुत ज़रूरी चीज़ें थी उन्हें रखा, आपस में ऐड किया। ये दूसरी कहानी है। मॉरल ऑफ द स्टोरी के हथियार ऐसा होना चाहिए जिसमें कॉम्प्लिकेशंस ना हो, बस हाथ में लो और वो चल जाए, लाइक हैमर, हथौड़े की तरह अपना हथियार होना चाहिए। ये चीज़ हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जितना ही कॉम्प्लिकेट हम अपने चार्ट्स को करेंगे, ये कैंडल वो कैंडल ब्रेकआउट हो गया, यहाँ से प्राइस नीचे चला गया या इस जगह से प्राइस आपका ऊपर चला गया, आप जितना उसको कॉम्प्लिकेट करोगे ना, वो उतना ही ज़्यादा मुश्किल आपके लिए पैदा कर देंगे। इसलिए इन सारी चीज़ों को जितना हो सके आसान बनाओ। अभी हम कुछ एग्जाम्पल देंगे, ड्राइंग वगैरह छोड़ करके सीधे हम लोग चार्ट पर चलेंगे और उन चार्ट पर हम आपको एग्जाम्पल देंगे। कुछ चार्ट होंगे जो आपको देख करके समझ में नहीं आएंगे कि इसके अंदर करना क्या है, और कुछ चार्ट होंगे जो पूरी तरह से समझ में आ जाएंगे कि आपको क्या करना है। दो तरह की चीज़ें होंगी। तो जो फर्स्ट वाला होगा उसमें देखिए प्राइस आपका कुछ इस तरह से मूव करता हुआ दिखाई पड़ेगा, ना तो आपको इसके अंदर हाइज दिखेंगे ना लोज दिखेंगे। और वहीं अगर आप दूसरी तरफ चार्ट्स देखोगे तो आपको बिल्कुल आप जो भी लाइन ड्रॉ करोगे उस लाइन के पास में आपको मूवमेंट्स दिखाई पड़ेंगे। यहाँ पर अगर हम ट्रेड करना चाह रहे हैं, अगर हम इस जगह पर ट्रेड करना चाह रहे हैं तो कैसे ट्रेड करेंगे? स्विंग्स बन रहे हैं बट के स्विंग्स नहीं दिख रहे हैं, ये वाले स्विंग्स बन गए। अब आप इन चार्ट्स को देखो, यहाँ पर देखिए कोई भी स्विंग आप ड्रॉ करो तो यहाँ पर कुछ ना कुछ लूप होल्स हैं, परेशानियां होंगी। ये चार्ट समझने में आपको दिमाग लगेगा। यहाँ से तो स्विंग्स लग रहे हैं, यहाँ पर भी प्राइस ने स्विंग लिया बट ब्रेकआउट हो गया, क्या हम ट्रेड कर सकते हैं? यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस बने हैं, ये रेजिस्टेंस बने हैं, ये रेजिस्टेंस बने हैं, क्या यहाँ पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं? समझ रहे हैं ना? ये देखिए कॉम्प्लिकेट हो गया। और वहीं आप दूसरी तरफ देखो बिल्कुल सिंपल है। हमें क्या करना है, हमें सिर्फ इस तरह के चार्ट्स चाहिए जो कि देख करके समझ में आ जाए। टास्क जो सबसे ज्यादा जो मुश्किल चीजें पड़ती हैं वो इन दोनों में फर्क करने की है, क्योंकि एक ह्यूमन साइकोलॉजी ये है कि हम लोग किसी भी चीज़ पर, किसी भी ऑब्जेक्ट पर जब ज़्यादा देर तक काम करते हैं तो सोचते हैं कि वहाँ से रिजल्ट्स निकले ही निकले, ज़रूर निकले। आई होप कि हम क्लियर कर पा रहे होंगे। जस्ट इमेजिन कि हम टाटा स्टील का चार्ट अगर हम रीड कर रहे हैं, हालांकि वो कॉम्प्लिकेटेड है जस्ट लाइक दिस, लेकिन हमने उसे इतनी देर तक रीड किया है, हमने उसके मेजर कैंडल्स है वो निकाली, इंपॉर्टेंट कैंडल्स निकाली, आज का ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लिया, support, resistance, daily time frame, lower time frame, trend identification सब कुछ कर लिया। बट ये सारी चीज़ें करने के बाद में बहुत कॉम्प्लिकेट हो गया, क्योंकि ये एनालिसिस हमने इसके ऊपर पिछले आधे घंटे एक घंटे से कर रहे हैं, तो साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग अब हमें करना यही है। अब इसको रिजेक्ट नहीं हम कर, हमें ये देखना होगा कि किस तरह से चार्ट्स हमें रिजेक्ट करने हैं। और वहीं दूसरी तरफ बिल्कुल सिंपल सा ये बेचारा चार्ट है जो कह रहा है कि इतने कॉम्प्लिकेशंस की जरूरत है ही नहीं, आप सिंपल सी लाइन ड्रॉ करो, ड्रॉ करने के बाद में जिधर आपको लगे आप उधर ट्रेड मार दो। तो अभी जो चीज़ हम लोग देख रहे हैं ना, आप इसे एक तरह का पॉइंट ऑफ एक्शन भी बोल सकते हो कि यहाँ से हमें जस्ट वो जगह चाहिए जिधर से हमें ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने हैं, और यही आपका एक रिलायबल सेटअप होगा। पिछले करीब सात साल आप मान के चलो, क्योंकि जो हम ट्रेड्स वगैरह कर रहे हैं या मार्केट के अंदर जब से हैं, हाई स्कूल से ही हम मार्केट में आ गए थे। ऐसा नहीं था कि अब हम हाई स्कूल से ही ट्रेड कर रहे हैं या इंटर से ही ट्रेड्स वगैरह कर रहे हैं, तब से नहीं। लेकिन मार्केट की वो जो एक तरह की जर्नी थी, वो रीडिंग्स थी, वो शुरू हो। हाई स्कूल भी हमने कॉमर्स साइड से, उसके बाद में इंटर किया है, उसके बाद में फिर बी कॉम हुआ, एम कॉम हुआ। दो हज़ार बारह में मेरा इंटर हो गया था, तो दो हज़ार सत्रह तक इधर सारी पढ़ाई हमारी कंप्लीट हो चुकी थी और उस बीच हम ये स्टार्ट कर चुके थे। तब अपने ये ट्रेड्स वगैरह चालू हुए, तो कुछ कुछ क्वान्टिटीज के साथ में ट्रेड वगैरह पढ़ने लग गए। तो तब से लेकर के अभी तक करीब आप मोटा मोटा मान के चलो कि सात साल का ये मेरा एक्सपीरियंस जो अभी और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वो रिलायबल प्राइस एक्शन कौन सा है। और इन अ सिंपल लैंग्वेज आप ये समझो, वो चार्ट्स जो कि आपको कॉम्प्लिकेशंस के साथ नजर आ रहे हैं, जो कि कॉम्प्लिकेट हैं, समझ में नहीं आ रहे हैं और आप उन्हें जबरदस्ती रीड कर रहे हो, इसे पहचानना, ये पहचान में आएगा तभी तो आप इसे इग्नोर कर पाओगे। और जो चार्ट्स आपके लिए ईजी हैं, ईजी टू अंडरस्टैंड है, आपको वही पकड़ने हैं। तो जितने भी हमें तो ये ट्रायंगल्स, ये जितने भी पैटर्न्स हैं ना, ये जुबानी रटे हुए हैं। आप double top, triple top, head and shoulder, descending, symmetrical, flag, cup and butterfly, जितने भी हैं, इतने हमने बोल देना भी और भी हैं, ये जितने पैटर्न्स हैं ना, इनको छोड़ दो, उनको ना तो समझाने की जरूरत है ना कुछ करने की जरूरत है। आप सबसे सिंपल पैटर्न्स पकड़ो, सबसे सिंपल पैटर्न, ढाई सौ स्टॉक्स आएंगे आपके F N O, F N O segment के अंदर, इतने सारे स्टॉक्स बन रहे हैं, ढाई सौ में से पांच स्टॉक ऐसा होगा ही होगा जो आज आपसे कहने को रेडी है कि वो ट्रेड हो सकता है। आपको उन पांच में से एक सही स्टॉक निकालना है। अब यहाँ पर इतना आसान तो है नहीं कि कोई भी आया बस फटाक से पैसा बना करके लेके चला गया, मेहनत तो लगती है ना, मेहनत तो लगेगी लगेगी। आप स्टॉक सिलेक्शन की वो जो कुछ टेक्निक्स होती हैं, उन टेक्निक्स के ऊपर ऑलरेडी कितने सारे हमने वीडियो बनाए, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के ऊपर कितने ही वीडियो हमने बनाए, रीडिंग्स को लेकर के तो ट्रेड हम कर रहे हैं, वीडियो बन रहे हैं, ऑप्शन इक्विटी सारे ट्रेड हम कर रहे हैं, वहाँ पर हम रीडिंग्स ही एक तरह से समझा रहे हैं। लेकिन ये सारी जो प्रैक्टिस करना ना आप इक्विटी के ऊपर ही करना, क्योंकि ऑप्शन में सिवाय बर्बादी का और कुछ होता नहीं है। ये बात हम हर वीडियो में बोलते हैं, आगे हम हर वीडियो में बोलते रहेंगे और पहले भी हम बोलते थे। ऑप्शंस के ट्रेड हम आप लोगों को बार बार दिखा रहे हैं ना, ये सिर्फ इसीलिए दिखा रहे हैं क्योंकि कुछ लोगों का ऐसा मानना था कि शायद इन्हें ऑप्शन ट्रेड करना आता ही नहीं है, इस वजह से ये मना कर। एक्चुअली हमें मालूम है कि ऑप्शन ट्रेड, ऑप्शन ट्रेडिंग में होता क्या है, उसे क्यों प्रमोट किया जाता है। जब कोई नया नया सीखने के लिए आया है मार्केट में, उसे ऑप्शन ट्रेडिंग को क्यों प्रमोट किया जा रहा है। और ये बेवकूफ़ी उन लोगों की है जो कि आ रहे हैं सीखने के लिए। अगर आप मार्केट में छोटी सी आप मोबाइल लेने के लिए जाते हो, आपको दस हजार रुपए का मोबाइल चाहिए तो इतना आप उसको देखते हो कि रैम कितनी है, कैमरा कैसा है, टच क्वालिटी कैसी है, बैटरी कैसी है, सब कुछ आप उसका एक्सरे कर लेते हो पूरी तरह से। मार्केट में आप आ रहे हो और आप दस दस लाख रुपए, हम कम बोल रहे हैं, पांच पांच दस दस लाख रुपए लोग यूं ऐसे नुकसान हो जाता है, लेकिन फिर भी उनको बेचारों को ये तक नहीं पता है कि उन्हें शुरुआत कहां से करनी चाहिए। आपसे सौ रुपए का स्टॉप लॉस संभालता नहीं, आप हजार रुपए का स्टॉप लॉस संभालने जा रहे हो। जब तक ये बेवकूफी आप करते रहोगे ना, आप कर कुछ नहीं पाओगे। और आपकी इसी बेवकूफ़ी का फायदा उठाते हुए जितने भी लोग हैं ना, ये सब के सब आपके ऊपर हावी होते हैं। सब आपको ऑप्शन सिखा देंगे और एक घंटे में ऑप्शन सिखा देगा, वो रिकॉर्डेड वीडियो दे देगा और आप ऑप्शन सीख जाना। लेकिन जब बर्बाद हो जाना, वहां पर पूरी तरह से समझ में आ जाए कि यहाँ होना तो कुछ नहीं है, तो चुप्पे चाप आना। वीडियो जो फ्री वीडियो हमने अपलोड किए हुए हैं चैनल पर, सिर्फ दस वीडियो देख लो, रैंडमली कुछ मत करो, सिर्फ दस वीडियो देख लो, उसके बाद में आप ट्रेड मारो। लेकिन वो ट्रेड आपका इक्विटी में पड़ना चाहिए, प्रॉफिटेबल तो आप हंड्रेड एंड वन परसेंट बन जाओगे। लेकिन इन बेवकूफ़ियों को पीछे छोड़ दो, शुरुआत कहाँ से करनी है पता होनी चाहिए, हर किसी को पता होनी चाहिए। अगर आपसे कल को कोई पूछ रहा है कि मार्केट में नए हैं ये करना, तो सबसे पहले सलाह दो कि सेगमेंट क्या है, किस सेगमेंट में काम कर रहे हो आप, तो उससे बोलो कि सबसे पहले उस सेगमेंट में काम करो जहां पर क्वांटिटी वो आपके हाथ में हो, मार्केट नहीं है कि आपको पंद्रह लेनी ही लेनी है, पंद्रह क्वांटिटी। जब भी आप किसी लॉट वाले सेगमेंट में काम करने जाते हो तो वहाँ पर ये स्किल की डिमांड करती है मार्केट कि आप ऑलरेडी बहुत कुछ जानते हो, तब आप एक सेगमेंट्स उस ऐसे सेगमेंट में काम करने जाओ जहाँ लॉट के अंदर काम हो रहा है। अदरवाइज इक्विटी ही आपके लिए, आप इक्विटी में प्रॉफिटेबल बनो बनो बनो, ठीक है। अब जो हम स्ट्रक्चर्स आपको बताएंगे, हम इधर उधर के स्ट्रक्चर्स की बात नहीं करेंगे। अभी जो हम स्ट्रक्चर्स आपको बताएंगे सिर्फ वही स्ट्रक्चर्स आप देखना, बाकी जो स्ट्रक्चर हम नहीं बताएंगे वो स्ट्रक्चर आज के बाद आप चार्ट के ऊपर देखना ही मत। सिंपल, कुछ हम ड्रॉ वगैरह नहीं करेंगे, सीधे चार्ट के ऊपर चलेंगे और वहाँ पर समझ। यहाँ पर एक चीज़ हम आपको और बता दें कि जैसे ये चीज़ हमने आपको बताई, सबसे सिंपल चीज़ हमको समझ में आ रही है ना कि हमने अपने सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लिए। अगर ये मेरा एक एरिया है, हमें क्या करना है, ऐसा ट्रेड या ऐसा स्टॉक देखना है जो कि आपके लेवल को बहुत अच्छी तरह से रिस्पेक्ट करता हो। इस तरह से हमें ऐसा प्राइस एक्शन चाहिए और ये ढूंढना आपका काम। आप हॉरिजॉन्टल लाइन से भी कर सकते हो और ये काम ट्रेंड लाइन के थ्रू भी होता है। हम बिल्कुल आपसे ये नहीं कहेंगे कि आप इन दोनों को एक साथ रिलाई करो, दोनों की एक साथ प्रैक्टिस करो, ऐसा नहीं है। आप सिर्फ इसको ही पकड़ लो, बहुत है, अपने आप में ये इनफ है, काफ़ी है। हम लोग ट्रेंड लाइन वगैरह पर इतना फोकस नहीं करते, ज़रूरत नहीं कि हम ट्रेंड लाइन वगैरह को ट्रेड करें। हालांकि लोग ट्रेड करते हैं, इसमें से प्रॉफिट भी बनाते हैं, लेकिन नहीं, हमें ज़रूरत नहीं है। एक ही चीज़ हमारे हाथ में आ जाए और वो अच्छी तरह से काम करे, इतना काफ़ी है। तो हमें ये सब नहीं चाहिए। हालांकि एग्जाम्पल हम आपको अभी इसके भी दे देंगे, लेकिन जो पूरा प्रयास करना इस तरह के बिल्कुल हैमर लाइक सेटअप के ऊपर, easy to understand, easy to trade, simple. बाकी किसी भी कॉम्प्लिकेशंस में फंसोगे चले जाओगे। हमने ये देख लिया, मार्केट में समझ लिया, ईजी चीज़ें काम कर जाती हैं। बहुत बार ऐसा होता है क्लासेस चल रही हैं, सब कुछ हो रहा है, पढ़ रहे हैं, वो प्रॉफिट में भी हैं, सब कुछ है। अच्छा, पहले लॉस में थे, अभी प्रॉफिट में आ गए। अब जो ट्रेडर प्रॉफिट में आया ना, उस उसकी एक साइकोलॉजी क्या चलती है, अब मुझे और अच्छी तरह से सीखना है, अभी जो वॉल्यूम्स हैं, जो प्राइस है, इसको मुझे और अच्छी तरह से सीखना है और ज़्यादा सीखना है। वो ज़्यादा डीप में सीखने के चक्कर में जो बना बनी बनाई चीज़ होती है उसको भी बिगाड़ कर, क्योंकि वो फिर जितना आप जानते जाओगे उतना ही कॉम्प्लिकेशंस बढ़ते चले जाएंगे। या तो फिर आप उतने समझदार हो कि दोनों में फ़र्क कर पाओ, तो अभी आप उतने समझदार भी नहीं हो, क्योंकि जितनी चीज़ सीखी आप सब चार्ट के ऊपर उसको अप्लाई कर दिया। ये भी मिल गया, इसको भी देख लिया, ये डबल हमारा कंफर्मेशन हो गया, ये ट्रिपल हो गया, वो फोर कंफर्मेशन हो गया, फिफ्थ कंफर्मेशन हो गया, रिजल्ट ज़ीरो। कम जानो लेकिन अच्छी तरह से जान जाओ और उसी का यूज़ करना जान जाओ। मार्केट से पैसा बनाने के लिए इतनी चीज़ें काफ़ी हैं। इसके अलावा अगर कुछ भी आपके पास आ रहा है ना, कचरा है, किसी काम का नहीं है, पढ़ लो, नॉलेज के लिए अच्छा है। लेकिन चार्ट पर जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो कम लेकिन अच्छी नॉलेज चाहिए होगी। ये सब नहीं चाहिए, हमें चाहिए सिंपल, हमें चाहिए सिंपल चीज़ें। इस चार्ट को देखिए, ये चार्ट क्यों? क्योंकि अगर हमें इसको ट्रेड करना है तो आपको प्रॉपर इसके अंदर कोई भी ट्रेंड लाइन दिखाई नहीं पड़ेगी। हम ट्रेड करें तो करें कैसे? यहाँ से प्राइस धीरे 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 करके अपसाइड की तरफ जा रहा है। इस जगह से अगर देखते हैं तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है। आप देखो कि अगर प्रॉपर हमें कोई रेजिस्टेंस ही मिल रहा है तो हमें एक कोई रेजिस्टेंस भी नहीं मिल रहा है। एंड यहाँ से प्राइस धीरे धीरे करके नीचे की तरफ भी टूट रहा है। स्पेस नहीं है ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। ये देखिए आपके कुछ स्विंग्स बन रहे हैं, कुछ स्विंग्स आपके ये वाले बन रहे हैं। ये चार्ट क्यों, क्या हम लोग इससे क्या सीख सकते हैं? इस तरह के चार्ट हम देखेंगे ही नहीं, हमें ट्रेड नहीं करना है उसे। ये चार्ट जैसे ही मेरे सामने आ जाएगा, समझ में आ जाएगा कि नहीं इसमें मज़ा नहीं आ रहा है, हम ट्रेड ही कैसे ट्रेड करेंगे, समझ में नहीं आएगा, हम इसको छोड़ देते। लेकिन ये स्टॉक छोड़ देते हैं, ये समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है कि क्यों छोड़ देंगे। एक छोटी सी ट्रिक है, उसका यूज़ कर लो। मार्केट स्टार्ट होने से पहले अपने मन में एक स्ट्रक्चर बना लो कि हमें आज मार्केट के अंदर यही स्ट्रक्चर ही चाहिए, और आज नहीं कल परसों और उसके बाद भी हमें वही हमारा एक फिक्स स्ट्रक्चर ही चाहिए काम करने के लिए। अगर इसके अलावा और कोई स्ट्रक्चर आ रहा है, आप इतने सारे कॉम्प्लिकेशंस, अभी हमने बोला था ना, लाइंस ड्रॉ करके दिखाई थी, आप कॉम्प्लिकेशंस में फंस जाओगे। हम कैसे ट्रेड करें, क्या ट्रेड करें। अच्छा यहाँ पर देखो कुछ सपोर्ट तो बन रहे हैं, ये मार्केट चल जाने के बाद की हम बात बता रहे हैं। ओके ये बन रहे हैं, अब यहाँ से प्राइस आपका नीचे की तरफ जा रहा है, ये ऐसे, तो क्या करें, यहाँ से सपोर्ट बन रहा है, ये ट्रेड करें ना करें, यहाँ से तो प्राइस बन रहा है, ये तो कुछ एंगल वेंगल बन रहा है, प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ जा रहा है, क्या कर दें। अच्छा हाँ ये हो रहा है, तो क्या करें, ऊपर की तरफ जा रहा है तो यहाँ से ट्रेड कर दें। इतना देखिए सोचना पड़ रहा है। एग्जीक्यूशन से पहले ये सारी चीजें चल रही हैं दिमाग में, इसको तुरंत हटाइए, चार्ट को तुरंत इग्नोर कीजिए। ऐसा स्ट्रक्चर ही हमें नहीं चाहिए। वो जो रिलायबल स्ट्रक्चर की हम बात कर रहे हैं ना, रिलायबल का मतलब समझ रहे हैं, बिल्कुल विश्वसनीय, जिसके ऊपर हम भरोसा कर सकें, विश्वास करें। हमें बिल्कुल रिलायबल स्टॉक चाहिए, रिलायबल प्राइस एक्शन चाहिए। छोड़ दीजिए इसको, तुरंत इग्नोर कीजिए। हम चाहें तो इसके ऊपर बहुत सारे पैटर्न ड्रॉ करके दिखा देंगे, लेकिन फिर वही है, पैटर्न्स का क्या फ़ायदा। अब हमें चाहिए दूसरा। अब दूसरे पर आते हैं, यहाँ पर भी देखिए सेम कहानी आपको दिखाई पड़ेगी। कैसे करें आप देखो तो यहाँ पर आपको सपोर्ट, रेजिस्टेंस, ट्रेंड लाइंस या फिर इसके अलावा बहुत सारे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे। दिखाएं आपको, देखिए इस जगह पर क्या है, एक दो तीन, अच्छा ये डबल बॉटम बन गया। ओके अब यहाँ से क्या करना है, ट्रेड कर दें। प्राइस नीचे गया, बाद में तो फिर से ऊपर की तरफ आ गया। अब क्या करना है, हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए एक सही जगह, सही चीज चाहिए, कुछ तो प्राइस एक्शंस, कुछ तो फॉर्म हो। यहाँ से हमें क्या है, सपोर्ट्स, कोई अच्छे सपोर्ट भी हमें दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। क्या करें, कैसे एग्जीक्यूशन करें, सपोर्ट भी चाहिए होंगे। कैंडल्स देख रहे हैं ना, ऊपर नीचे ऊपर नीचे कैंडल्स है, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। यहाँ ट्रेंड लाइन के जरिए जाए तो ट्रेंड लाइन्स को हम कैसे करेंगे, इस तरह से लाइन ड्रॉ कर दें। हम्म, नहीं ये समझ में भी नहीं आ रहा है। यहाँ पर क्या करें, ऐसे कर दें। देखिए कुछ कुछ चीजें हम लोग चार्ट के ऊपर देखने की कोशिश कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं कि कुछ दिख जाए। और पता है कलाशनिकोव वाली स्टोरी से हम लोग क्या सीखते हैं कि बहुत सिंपल होना चाहिए। हैमर का भी हमने आपको एग्जांपल दिया, हैमर बिल्कुल हाथ में आप हथौड़ा उठाओ और काम हो गया, बहुत easy, easy setup, easy tool. ये सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ रही है। अब जितना ही हम इसके ऊपर प्रेशर दिखाएंगे, जितना इसको समझने की कोशिश करेंगे, उतनी ज़्यादा चांसेस बढ़ेंगे इसके फेल होने के। छोड़ दो, तुरंत हमने इसको भी हटा दिया। हमें चाहिए बिल्कुल ऐसा स्टॉक जो कि देखते ही समझ में आए। ये क्या है, क्या हम अगर ट्रेड करना चाहें, अभी मान लीजिए आने वाले टाइम पर इसे ट्रेड करना, तो हम कैसे ट्रेड करेंगे, क्या ट्रेड करेंगे इसको। यहाँ पर भी वही चीज़ है, स्टॉक देख करके समझ में नहीं आएगा, करके नहीं लगेगा कि हम लोग कैसे ट्रेड करें। जैसे ये रेजिस्टेंस बन रहा है, ये क्या है, ये सपोर्ट्स फॉर्म हो रहे हैं, सपोर्ट हम आगे की तरफ बढ़ा दें। ओके यहाँ से तो कुछ सपोर्ट हमें दिख रहे हैं। अच्छा ये रेजिस्टेंस तो क्या इन रेजिस्टेंस को आगे की तरफ बढ़ा दें? ओके, ये रेजिस्टेंस भी दिख रहे हैं। और लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाएंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ स्विंग है। अच्छा इतना स्पेस देखिए हमें काम करने के लिए मिल रहा है। इनकी अपनी अलग कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। आप ट्रेड तो कर लोगे लेकिन फिर आपको यहाँ पर टारगेट्स नहीं मिलेंगे। कैसे एग्जीक्यूशन करें इसका, क्योंकि सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ रही हैं, हमें अपना दिमाग चलाना पड़ रहा है। अच्छा ये सपोर्ट्स हैं, ये कुछ सपोर्ट बन गए। ट्रेंड लाइन लगा के देखते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक करते नहीं, ये तो गलत हो गई, ये हो गई, यहाँ से क्या करें, ऐसे कर दें। देखिए, देख रहे हैं ना, इतनी सारी चीज़ें हमें करनी पड़ रही हैं। क्या करें, ये सब दिमाग में चल रहा है। कैसे करें, ट्रेड करना है तो कैसे एग्जीक्यूशन करें, यहाँ से नीचे निकलेगा तो कर दें। ये तो कुछ वो ट्रायंगल टाइप का बन गया, क्या प्राइस का ब्रेकआउट होगा? हो सकता है ब्रेकआउट यहाँ तक हो और प्राइस यहाँ से फिर ऊपर चला जाए। तो हमें क्या लगेगा, ओके ये हमें ऐसे करना था, ऐसे नहीं करना था। इतनी सारी चीज़ें चल। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में वो जो कंफ्यूजन का दौर होता है ना, जब तक ट्रेड से बाहर नहीं निकल जाते हैं, क्या हमने सही किया है, प्रॉफिट देगा, लॉस हो रहा था क्या लॉस इंक्रीज होगा, क्या होगा, तमाम तरह के क्वेश्चंस आते हैं मन में। उनका रीजन ही यही है। शुरुआत में जब हम लोग रीडिंग कर रहे हैं स्टॉक्स की तो कुछ इसी कॉम्प्लिकेशन के साथ में काम कर रहे हैं। डेढ़ सौ तरह की चीजें हमने इसके अंदर अप्लाई कर दी, दिखाई कुछ नहीं पड़ा, लेकिन फिर भी हम देख रहे हैं उसको, उसको हमें स्किप करना क्यों नहीं आ रहा है? टास्क तो यही है, हमें इसे स्किप करना है, हमने इसको स्किप किया। अब यहाँ पर देखो कितना सिंपल सा चार्ट बना हुआ है। अब कंपैरेटिवली आप ये वाला चार्ट देखो, अभी जो हमने पहले देखे थे, लो लो लोस फॉर्म हो रहा है, कितनी अच्छी तरह से सपोर्ट लिया जा रहा है। चार्ट आपको बिल्कुल देखते ही समझ में आ जाएगा। यही तो हमें चाहिए। एक स्टॉक ट्रेड करने से पहले अभी हम जितने भी चार्ट्स वगैरह देते हैं ट्रेड करने के लिए आप लोगों को, या जो हम खुद भी ट्रेड करते हैं, वो देखो सिंपल, आपको बिल्कुल सिंपल दिखाई पड़ेंगे। टास्क ये होता है कि उन सिंपल दिखने वाले स्टॉक्स को हम ढूंढें। चाहे जितने आप प्राइस एक्शन ट्राई कर लो, आप चाहे जितने स्ट्रक्चर्स ट्राई कर लो, सिंपल ही काम में आएगा, बिल्कुल सिंपल दिखेगा। प्राइस एग्जैक्ट इसी जगह पर आपका सपोर्ट ले रहा है, अगेन एंड अगेन यहीं पर आपका ये कोई भी इसको देख करके ये कह सकता है कि ट्रेड नहीं होगा।
क्या सपोर्ट।
प्राइस अगर आपका नीचे की तरफ निकले तो नीचे, या ऊपर की साइड में जाएगा तो फिर तो चला जाए। ट्रेड एग्जीक्यूशन तो ये फिर सपोर्ट टूटने के बाद ही होंगे। हमें जस्ट वेट करना है कि प्राइस हमारा इन वाले सपोर्ट्स को बस जैसे तैसे ब्रेक करे। तो सबसे बड़ी चीज़ है ये स्ट्रक्चर्स मेरे सामने हो, और फिर जैसे इसका ब्रेकआउट होगा ना, आप देखना है ऐसे स्टॉक्स के अंदर मूवमेंट किस तरह के होंगे। ये देखिए सपोर्ट, सपोर्ट, अभी जिस तरह के सपोर्ट्स हम लोगों ने ड्रॉ किए थे ये बन गए। अब इसी जगह पर आप सपोर्ट्स बन रहे हैं, बनने दीजिए, बन रहे हैं, बनने दीजिए, बनने दीजिए, बनने दीजिए, ब्रेकआउट होगा। अब आप ट्रेड कर दो, जो उस वक्त के स्विंग लगे होंगे आप वहां पर अपना स्टॉप लॉस लगा दो एंड अब ट्रेड एग्जीक्यूट करो। अब आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। और ये इतना एक्यूरेट काम करता है, ये प्राइस एक्शन इतना एक्यूरेट काम करता है, आप कॉन्फिडेंस के साथ इसके अंदर वेट कर सकते हो। खाली 10-5 मिनट नहीं, वो जो ऑप्शन के अंदर बस एक और दो कैंडल लेने के लिए लोग पागल रहते हैं, 3-3 बजे तक यहाँ पर होल्ड किया जाता है। हम तो छोड़ दो, हम तो करते ही हैं एग्जीक्यूशन के बाद में तीन दस, तीन पंद्रह तक भी होल्ड कर लेते हैं। जो लोग ऑलरेडी भी प्रैक्टिशियर हैं, जो ग्रुप में है, जो मेरे ग्रुप में है, वो लोग इसके अंदर तीन तीन बजे तक होल्ड करते हैं। या तो प्रॉफिट है टारगेट, अपना फंडा सिंपल है, सिंपल strategy, एग्जीक्यूट हो गया एक बार स्टॉक, अब डर नहीं, लग भी रहा है लगने दीजिए, हमें परवाह नहीं उसकी, क्योंकि एक बार अगर ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ तो एग्जिट तो नहीं ही करनी है। एसएल दे देंगे मंजूर, बट एग्जिट तो नहीं करेंगे। टारगेट चाहिए या तो फिर स्टॉप लॉस चाहिए, बीच में नहीं निकलना है। डर लग रहा है तो ये पहले सोचना था। एग्जीक्यूट हो गया है जब एक बार ट्रेड अपना, हम निकलेंगे नहीं इसके अंदर से, मज़े से वेट करो। बहुत कम ऐसा होता है कि फिर आपका स्टॉप लॉस चला जाए। सारी चीज़ें जितनी भी चीज़ें हमने बताई सब आपको अप्लाई करनी है, उन सारी चीज़ों को एक बार मास्टर करना होगा, प्रैक्टिस करनी होगी। अभी जो भी हम बड़ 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 कर रहे हैं ना, एक तरह से क्या लेक्चर ही है, सामने चार्ट है और आप हमारी आवाज़ सुन रहे हो, लेकिन समझने वाली चीज़ें क्या है इसके अंदर, सिंपल सी चीज़ें समझ लो। इतना बड़ा वीडियो हो सकता है ये आधे घंटे का वीडियो हो जाए, लेकिन इस, इस पूरे आधे घंटे की वीडियो का आप वो निकालोगे ना, सार निकालोगे तो सिंपल सी चीज़ आपको ये समझ में आ जाएगी कि एक ऐसा सपोर्ट ले आओ और उसके अंदर इस तरह के प्राइस एक्शन को आप खोजो और उन्हें ट्रेड, खत्म। यही है आज का वीडियो। लेकिन इस चीज़ को समझने में ज़िंदगियाँ लग जाती हैं, लोग फिर भी हो सकता है समझ ना पाते हो। हम भी अगर आपको ये सारी चीज़ें बताना तो बहुत बहुत मास्टर नहीं हो गए इसके ऊपर, हम भी प्रैक्टिस ही कर रहे हैं। एज अ प्रैक्टिशियर ही हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, समय दो, अभ्यास करो, सही दिशा में रहोगे ना तो काम हो जाएगा, नहीं तो फिर भटकाव की स्थिति तो वो हमेशा बनी रहेगी। अब आपको दूसरा एग्जांपल दिखाते हैं, जैसे कि ये है। अभी हमने क्या कहा था कि हम लोग बहुत ज़्यादा ट्रेंड लाइन वगैरह देखते नहीं हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए आप इस तरह के प्राइस एक्शन निकालो, इस तरह के प्राइस एक्शन निकालने की कोशिश करो, ऐसे ये वाले। सबसे पहले कोशिश करो मास्टर करने की हॉरिजॉन्टल लाइंस। एक बार अगर इसके ऊपर प्रैक्टिस होगी तो फिर आपको ज़रूरत तो महसूस नहीं होगी फिलहाल, क्योंकि इसी स्ट्रक्चर के साथ में बहुत सारे स्टॉक होंगे जो कि ट्रेड करने के लिए रेडी होंगे। आप उसको ट्रेड करोगे या फिर इन स्ट्रक्चर्स की प्रैक्टिस करने जाओगे, दोनों में से कोई एक चूज करो, लेकिन सिंपल ट्रेंड लाइन भी अगर हमें चाहिए तो बिल्कुल सिंपल, वही हम एग्जांपल दे रहे हैं आपको बार बार जो पहले दिया, जस्ट लाइक हैमर, सिंपल दिख जाए, समझ में आ जाए। अब इस ये जो स्टॉक है इसको देख करके कितनी सिंपल वे में कोई भी बता देगा कि यहाँ पर सपोर्ट्स बन रहे हैं, और इसी जगह पर कॉम्प्लिकेटेड हो कि एक ये ट्रेंड, ट्रेंड लाइन बनी, ऐसे करके प्राइस नीचे गिर रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे गिर रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे की तरफ गिर रहा है, तो ये कॉम्प्लिकेट हो गया ना। हम अब इसको जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो चीज़ हम देख रहे हैं बिल्कुल सही ही देख रहे हैं, गलत है, इसको तुरंत इग्नोर करो। सिंपल चीज़ आपको दिख रही है, ठीक है। अब जैसे ही प्राइस, क्योंकि सपोर्ट यहाँ पर लिए जा रहे हैं, हम रेडी हैं ट्रेड करने के लिए, कोई भी मूवमेंट अगर हमें मिलेगी तो फिर यहीं से ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये स्विंग बन रहे थे, जैसे ही ये स्विंग ब्रेक हुए मार्केट डायरेक्ट नीचे। सिंपल, कितना बड़ा देखिए फॉल आया है इसके अंदर। सारे स्टॉप लॉसेस जो यहाँ पर लगे हुए थे सारे स्टॉप लॉसेस गए। जब भी स्टॉप लॉस जाएगा मूवमेंट आपको बड़ा मिलेगा। ये हॉरिजॉन्टल या फिर ट्रेंड जो हम लोग ड्रॉ करते हैं ना, उन उसकी ये ट्रिक है। आपको बिल्कुल देखने से आसान लगेगा और ये इजी ही है। कॉम्प्लिकेट तो हम लोग बना रहे हैं, इजी ऐसा नहीं कि बस आप सिस्टम ओपन किया आपने और समझ में आ गया, थोड़ा सा मेहनत लगेगी बस इसके अंदर इस तरह के प्राइस एक्शंस फाइंड करने में। और एग्जाम्पल देखिए, ये सपोर्ट्स हैं, है ना, सिंपल वे में दिख जाएंगे किस तरह से प्राइस आपका सपोर्ट ले रहा है। ब्रेक हो जाए आप ट्रेड करो, देखोगे, खोजने की कोशिश करोगे आपको मिलेगा। और एग्जाम्पल लीजिए, ये देखिए दूसरा एग्जाम्पल है, ये है ना रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस पॉइंट, बहुत सिंपल वे में दिखेंगे। यहाँ पे ये आपके सपोर्ट्स हैं, बिल्कुल इस तरह का सिंपल सा चार्ट हमें चाहिए। और एग्जांपल देखिए इसका, ये जो एग्जांपल इस वक्त हम दे रहे हैं ये सारे हॉरिजॉन्टल लाइंस के हैं, क्योंकि हॉरिजॉन्टल लाइंस के ऊपर आप प्रैक्टिस करो आपको मजा आ जाएगा इसके ऊपर काम करते हुए। यहाँ पर देखिए है ना, अगर ये सपोर्ट गया तो मूवमेंट अच्छे मिलेंगे। हमें जस्ट वेट करना है प्राइस अपने इन सपोर्ट्स को ब्रेक करे। अगर यहाँ पर ये कंसोलिडेट, जब तक कंसोलिडेट हो होने दो, प्राइस अपने लेवल के नीचे आए, हमें एंट्रीज के कंफर्मेशन देगा, हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे, हमारा इतना काम है। अब देखिए ये बने सपोर्ट, ये लास्ट स्विंग गया सीधे मर, और ये गिरने के बाद नहीं, आप देखिए कि आपको ये जो देखना है इस जगह पर देखना, ये जो सपोर्ट्स बन रहे ना, इन सपोर्ट्स पर नजर रखो, ये समझ में आने चाहिए बस। ये टूट गया, प्राइस डायरेक्ट नीचे। इसके बाद में और एक एग्जांपल लीजिए, देखिए जैसे ये बन गया आपका रेजिस्टेंस पॉइंट, ये रेजिस्टेंस एरिया है, यहीं से गिर रही है मार्केट बार बार नीचे, फिर यहीं से ये, फिर यहीं से नीचे की तरफ गिरी है ना। देखिए बार बार उसी जगह से मार्केट गिर रही है सीधे नीचे की तरफ। अगर ये ऊपर की तरफ निकल गई, अगर प्राइस ऊपर गया तो ये मार्केट ऊपर, क्योंकि इसे हाई ब्रेक करना पड़ेगा ऊपर जाने के लिए, नहीं तो इसी जगह से फिर से यही चलता है। ऐसा ही होगा। आप किसी भी स्टॉक को, किसी भी चार्ट को उठा के देख लो, आपको यही दिखाई पड़ेगा। हुआ ना, resistance resistance resistance, market again upside की तरफ आई और फिर यहाँ से देखिए नीचे। अगर इसको ऊपर जाना होता तो ये वाले रेजिस्टेंस ही अपने ब्रेक कर, लेकिन इसने क्या किया, जहाँ से ये एक दो तीन चार बार जहाँ से गिरी है उसी जगह पर फिर आई और फिर से नीचे गिर गई। हमें क्या चाहिए, हमें एक चाहिए पॉइंट ऑफ एक्शन रेजिस्टेंस। ये हम ढूंढते हैं, ये हम ढूंढते कैसे, हमें पहले से मालूम हो कि हमें कौन से प्राइस एक्शंस को ट्रेड करना है, कौन से स्ट्रक्चर आप ट्रेड करोगे। ये रिलायबल स्ट्रक्चर है, हम फिर से बोल रहे हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्स को मास्टर करो आप, और कुछ बहुत ज्यादा फिर करने के लिए आपको बचेगा नहीं। और देखिए एग्जाम्पल लीजिए, ये सपोर्ट बने, फिर ये सपोर्ट, ये सपोर्ट, ये सपोर्ट, कितने ही स्टॉक्स हमने बताया आपको बार बार, सारे स्टॉक्स में एक चीज कॉमन है, उनका पॉइंट ऑफ एक्शन। ये इतने ही ईजी टू अंडरस्टैंड होने चाहिए, आपको ज्यादा दिमाग ना लगाना पड़े खोजने में उन्हें। चार्ट सामने समझ जाओ, हाँ ये इजी बन रहा है, लग रहा है आसान है, आसान है जो हम बोल रहे हैं ना उतना ही इजी है। ये कॉम्प्लिकेट हम लोग खुद बोल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आसान आसान है बोल करके और बस समझ रहे हैं हम लोग, नहीं, ये उतना ही इजी है, इसमें ज़्यादा दिक्कत होती ही नहीं। लेकिन यहाँ तक पहुँचे, यहाँ तक पहुँचेंगे कैसे, जब उन सारे चार्ट्स को हमें इग्नोर करना आ जाएगा, एक सही स्टॉक्स या सही प्राइस एक्शन ट्रेड करना आ जाएगा, आप यहाँ पर फट से पहुँच जाओगे। नहीं होगा तो फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। अब कल देखिए कोई स्टॉक हमें नहीं मिला, हमने ट्रेड नहीं किया। यहाँ पर क्या होगा, जब हम देख रहे हैं कि प्राइस बार बार इसी जगह से सपोर्ट ले रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, तो यहाँ पर आया, अगर इसने ये वाला लेवल ब्रेक किया तो प्राइस नीचे की तरफ, अदरवाइज फिर ये यहाँ से ऊपर ही जाएगा।
यही होता है, हर बार यही होगा। तो हमें एक जगह तो मिल जाती है ना कम से कम कि हमें एक्शंस कहाँ पर लेने हैं। अब ऐसा नहीं कि हम यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करें या इस जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट करें, पता है ये जो ब्लैक लाइन्स हैं इन्हीं के पास से काम करना है। ये हुआ, प्राइस ब्रेक हुआ, डायरेक्ट नीचे, पूरी मार्केट नीचे। समझ में आया? ये ऐसे ही काम करता है। एक सही चार्ट उठाइए, उसमें अपने ट्रेड करने की एक जगह डिफाइन कीजिए, करना क्या है उस स्टॉक के अंदर ये देखिए और एग्जीक्यूशन कर दीजिए। जितना हो सके चार्ट आपका क्लीन होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप उसके अंदर वॉल्यूम्स को पढ़ो, volume को रीड करो, अदरवाइज अगर किसी इंडिकेटर को लगा रहे हो तो वो ट्रैप ही करता है। और एग्जांपल देखिए इसके, यहाँ पर भी सेम चीज़, सपोर्ट प्राइस अगर नीचे की तरफ टूटा तो शॉर्ट, अगर अपने सपोर्ट को ये सेव कर ले गया, इसने ऊपर की तरफ अगर अपनी कैंडल्स ब्रेक की तो फिर ये ऊपर की तरफ निकल जाएगा। मिल गया ना, एक सही price action मिल गया, एक स्टॉक हमें मिल गया, ट्रेड क्या करना है ये समझ में आ गया और कहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करना है ये समझ में आ गया। हुआ ना, प्राइस नीचे डायरेक्ट सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग। इस तरह से आप काम करो। जैसे हॉरिजॉन्टल लाइंस के ऊपर हमने आपको प्रैक्टिस करने के लिए बोला है, वैसे ही ट्रेंड लाइन के ऊपर भी काम होता है। ट्रेंड लाइन के ऊपर कोई डीप बड़ा वीडियो हम अपलोड करेंगे ट्रेंड लाइन के ऊपर, तो उसमें सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। लेकिन अभी हॉरिजॉन्टल्स की प्रैक्टिस कर डालो, सिर्फ हॉरिजॉन्टल्स की प्रैक्टिस करो। और एक चीज़ हम आपको बता दें, देखिए ये, ये सारी चीज़ें जो अभी हम आपको बताएंगे, इसको एज अ बोनस आप समझो। अभी जो हम बोलेंगे ना उसको बहुत ध्यान से समझना। कुछ कैंडल्स होते हैं, कैंडल्स लाइक एक दो तीन चार, ये समझ गए, एक दो तीन चार, ये चार कैंडल एक ही कलर की जब होती हैं और एक ही डायरेक्शन में आपको मूव दिखाती हैं, प्राइस क्या करता है यहाँ से कई बार, हर बार नहीं, कई बार आपको रिवर्सल्स देखने को मिलते हैं। ये चीज़ ना तो आपको किसी बुक में मिलेगी, ना आपको कोई पढ़ाएगा, ना किसी वेबसाइट पर मिलेगी, कहीं पर नहीं मिलेगी, किसी भी जगह नहीं मिलेगी। सिर्फ और सिर्फ ये मेरी अप-, अपनी ऑब्जर्वेशन है जो अभी तक हमने चार्ट्स पर देखा है। इस तरह की कई सारी चीज़ें हैं। आप डेली के डेली बैठ करके बस प्रैक्टिस तो करो, मार्केट आपको खुद ब खुद सिखाएगी क्या करना है, कैसे करना है। चार कैंडल एक ही कलर की एक ही साइड में अगर आपको मूव करते हुए दिखाई पड़े तो प्राइस वहां से रिवर्स कर जाता है। हर बार ऐसा नहीं होगा, लेकिन आप ऐसा मान सकते हो कि रिवर्स कर सकता है। यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, सिर्फ इतने सी, इतनी सी जगह में देख लो। और देख लो आप, हम लोग किसी दूसरे चार्ट पर नहीं जाए, सिर्फ इस चार्ट में ही देखें। यहाँ पर देखो बनी प्राइस सीधे आपका रिवर्स। इसके बाद में एक दो तीन चार हुआ, प्राइस आपका डायरेक्ट। अभी हम किसी दूसरे चार्ट पर गए नहीं है। यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार है ना, फिर से आप देखो एक दो तीन चार, चार कैंडल एक ही डायरेक्शन, प्राइस आपका रिवर्स, रिवर्स होने, रिवर्स हो जाने के बाद में लोअर टाइम। ये चीज़ आप मार्केट में देखना, लाइव मार्केट में देखना, अभी नहीं, इसको लाइव मार्केट में आप टेस्ट करना है, देखिए आपको क्या समझ में आता है। कोई भी एक फाइव मिनट से ज़्यादा फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आप जाओगे और एक ही कलर की कुछ कैंडल्स को आप देखना, आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर है? सो आई होप कि वीडियो समझ में आया होगा। एक चीज़ जो आज की वीडियो को अगर हम एक तरह से लास्ट में समझाते हैं। बहुत सिंपल सा प्राइस एक्शन हमने आपको समझाया। स्टॉक सिलेक्शन की टेक्निक भी इसके अंदर इनबिल्ट है, उसके ट्रेड करने की टेक्निक भी इसके अंदर इनबिल्ट है। कौन सा प्राइस एक्शन हमें ट्रेड करना है, बाकी सारे प्राइस एक्शन छोड़ दो, हम छोड़ ही देंगे उसको, हमें और नहीं चाहिए। समझाने को तो बहुत बहुत अच्छे लगते हैं सब समझाने में। हम आपको सिमेट्रिकल और डिसेंडिंग ट्रायंगल ये सब समझाने चाहिए, बटरफ्लाई समझाने बहुत अच्छे सम, समझा देंगे। आपको लगेगा कि अरे मार्केट तो ऐसे ही काम करती है, लेकिन रियलिटी अलग है मार्केट की। ये चीज़ें सिर्फ आप मेरी बातें ही मत सुनो, चले जाओ चार्ट्स के ऊपर। आजकल तो बहुत अच्छे अच्छे इंडिकेटर्स आ गए ना, कहाँ पर बटरफ्लाई बना है और कहाँ पर आपके ट्रायंगल्स बन रही है, तो सब खुद ड्रॉ करके मार्केट बता देती है आपको। ये चीज़ देखो सिर्फ कि लाइव मार्केट में जब बता रही तब क्या हाल होता है, और ऑफ मार्केट जब वो इंडिकेटर बता रहा है कि ट्रायंगल बना डिसेंडिंग बना, तब क्या हाल हो रहा है। वो जो इंडिकेटर है ना, ऑफ मार्केट बहुत अच्छा काम करेंगे, रनिंग मार्केट में फिर सबकी हवा निकल जाती है। सही सेगमेंट चूज़ करो, सही दिशा चूज़ करो, काम करने का सही तरीका चूज़ करो, काम करो, हंड्रेड एंड वन परसेंट रिजल्ट निकलेगा। भटकाव की स्थिति में रहोगे, ऑप्शन ऑप्शन करते रहोगे सुबह से शाम तक, घर एक पैसा लेकर के जाओगे नहीं, आज सौ कमाओगे कल डेढ़ सौ दे करके चले आओगे मार्केट। सही चीज़ सीखो, सही तरह से सीखो, धरती से जुड़े रहो, ज़्यादा हवा में उड़ने की ज़रूरत नहीं है कि कहीं चकाचौंध देखी ये हवाई जहाज़ तो वो आपका बड़ी बड़ी गाड़ियों से चल रहा है तो हो जाएगा, वो दिखने में ही अच्छी लगती है। अब वो समय गया कि जब लोग बड़ी बड़ी चीज़ें दिखा करके वो कर लेते हैं। लोग आजकल के समझदार हो गए हैं, उनको समझ में आता है हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। लेकिन अपने स्टॉक मार्केट में आज भी बेवकूफ़ लोगों की कमी नहीं है, वो चमकती चीज़ को सोना ही मानते हैं। ये आपके ऊपर है ना, तो इसमें एनएसई आपकी कोई मदद कर सकता है, ना बीएसई आपकी कोई मदद कर सकता है, ना हम कोई मदद कर सकते हैं, ना ही आपका, आपको खुद ही इसके ऊपर गौर करना होगा। क्लियर है? चलिए आज का वीडियो हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं। Thanks, good bye and we will meet again.